जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Tagda Fauji पे। दोस्तों आज इस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे SSC CPO exam के बारे में, यानी कि सेंट्रल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। इस एग्ज़ाम देने में आपका क्या नौकरी लगता है, कौन सा रैंक लगता है, कौन सा डिपार्टमेंट पे आपका नौकरी लगता है, कहाँ कहाँ ड्यूटी पड़ता है, क्या क्या ड्यूटी करना पड़ता है, और ये एग्ज़ाम देने के लिए आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, आपका हाइट कितना होना चाहिए, आपका चेस्ट कितना होना चाहिए, आपका फिजिकल में क्या क्या होता है, मेडिकल में क्या क्या होता है, पूरा विषय में बात करूंगा। आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा दोस्तों, और वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, Tagda Fauji channel को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। आइए बात करते हैं। देखिए एसएससी जो ऑर्गेनाइजेशन है ये सीपीओ एग्ज़ाम लेता है, जो कि आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट होना चाहिए, और ये एग्ज़ाम पुरुष और महिला दोनों इसका एग्ज़ाम दे सकते हैं, फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट होना चाहिए, ठीक है, कॉलेज पास होना चाहिए, आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो। इसमें आपका एज जो है 20 से लेकर 25 साल तक होना चाहिए। इसमें अलग-अलग कैटेगरी वाइज आपका एज रिलैक्सेशन भी मिलता है। मेरे एक सब्सक्राइबर दोस्त पूछा था कि सर सीपीयू में एज रिलैक्सेशन मिलता है कि नहीं। ऑब्वियसली भाई अलग-अलग कैटेगरी में मिलता है, S T, S C, O B C, E W S, तो इसमें 3 साल 5 साल ऐसे करके एज रिलैक्सेशन मिलता है। अभी आप ये जो फॉर्म आप अलग से भी फिलअप कर सकते हो, मतलब बाहर से भी फिलअप कर सकते हो, या फिर आप मान लीजिए कोई सा डिपार्टमेंट में नौकरी कर रहे हो कांस्टेबल के तौर पे या फिर ट्रेड्समैन के तौर पे, और आपका यदि ग्रेजुएट है आपका क्वालिफिकेशन, तो आप सीपीयू एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हो और डिपार्टमेंटली भी दे सकते हो और बाहर से भी आप ये सीपीयू एग्ज़ाम दे सकते हो। ये एग्ज़ाम देने पे आपका रैंक लगता है एसआई सब इंस्पेक्टर, यानी कि दो स्टार, दो स्टार लगेगा आपका, ठीक है। और डिपार्टमेंट कौन सा होगा, Delhi police, CRPF, CISF, BSF, SSB, ITBP, SSF, इसमें जो है जॉब लगता है। इसमें क्या होता है, देखिए हमारे पैरामिलिट्री में तो लगता ही है, दिल्ली पुलिस में भी जाने का मौका मिलता है आपको। इसके बाद आपका हाइट जो है पुरुष के लिए होता है 170 सेंटीमीटर और महिलाओं के लिए 157 सेंटीमीटर, ठीक है। अभी इसमें बात करते हैं रिटन एग्जाम का। दो तरीके के रिटन एग्जाम होते हैं, टायर 1 और टायर 2। प्री एग्जाम बोल सकते हो और मेन एग्जाम बोल सकते हो। प्री एग्जाम में यानी कि टायर 1 एग्जाम सबसे पहले होता है। पहले तो आप फॉर्म फिलअप कर लेंगे, जब भी नोटिफिकेशन निकलता है, मान लीजिए इस साल अगस्त महीना में नोटिफिकेशन निकल जाएगा सीपीयू एग्ज़ाम का, ठीक है। तो जब भी नोटिफिकेशन निकलता है तब आप फॉर्म फिलअप करते हो। इसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा, यानी कि टायर 1 एग्जाम, यानी कि प्री एग्जाम होता है। 200 मार्क का क्वेश्चन होता है इसमें और 200 क्वेश्चन रहते हैं। हर एक क्वेश्चन का मार्क एक एक करके होता है और 4 पार्ट में होता है, जैसे कि S S C G D C G L या फिर सी एच एस एल या फिर एम टी एस जो होता है ना एग्ज़ाम, प्री एग्ज़ाम, वो पूरा सब एग्ज़ाम एक ही तरीके से होता है। और ये सी पी यू एग्ज़ाम भी चार पार्ट में होता है। इसमें पचास पचास करके हर एक पार्ट में पचास पचास मार्क का होता है और पचास पचास क्वेश्चन होता है। टोटल चार पार्ट में दो सौ मार्क का क्वेश्चन होता है, दो सौ क्वेश्चन का, और समय रहता है आपका सिर्फ दो घंटा, ठीक है। तो आप यदि प्री एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हो, आपका कट ऑफ 120 या फिर 130 से ऊपर रखना पड़ेगा आउट ऑफ 200, ठीक है, तभी आपको फिजिकल के लिए बुलाएगा। टायर वन आप पास कर लिया, इसके बाद आपका फिजिकल में बुलाएगा। फिजिकल में क्या होता है देखिए, इसमें 100 मीटर रनिंग होगा, ठीक है, स्प्रिंट मारना पड़ेगा आपको। इसके बाद 1600 मीटर का रनिंग होगा और आपका होगा लॉन्ग जंप और हाई जंप होगा, और होगा शॉर्ट पुट, जो गोला होता है ना, गोला गोला को फेंक के मारने का है, ठीक है। तो इसमें 100 मीटर रनिंग, 1600 metre running, long jump, high jump और शॉर्ट पुट। महिलाओं के लिए भी सेम वही है, बस टाइमिंग में अंतर है। आपका हाइट होना चाहिए 170 सेंटीमीटर महिलाओं के लिए, 157 सेंटीमीटर। आपका पुरुष के लिए जो चेस्ट होना चाहिए 80 और 5 सेंटीमीटर फुलाना है, ठीक है। महिलाओं के लिए ऐसा कुछ नहीं। आपका एज होना चाहिए 20 से 25 साल तक, ठीक है। तो इधर टायर वन हो गया, फिजिकल हो गया। बहुत सारे लड़के जो है इस फिजिकल में मार खा मार खा जाते हैं, इस फिजिकल में मार खा जाते हैं बहुत सारे लड़के। क्या होता है देखिए, एसएससी का बहुत सारे एग्जाम होते हैं, जैसे कि C G L, C H S L, ठीक है, एम टी एस। उसमें क्या होता है, सिर्फ रिटन एग्जाम होता है, टायर वन टायर टू, ना कोई फिजिकल ना कोई मेडिकल। बहुत सारे लड़के जो पढ़ाकू लड़के होते हैं ना, वो फिजिकल में बहुत कमज़ोर रहते हैं। और बहुत सारे मेरे ऐसे भाई बहन हैं जो गाँव देहात से रहते हैं, वो बहुत ही मेहनत करते हैं, फिजिकल का भी मेहनत करते हैं और मेंटली पढ़ाई भी बहुत बढ़िया करते हैं, वो लोग ही सीपीयू एग्ज़ाम में पास हो जाते हैं। अभी देखिए, जो एक पढ़ाकू स्टूडेंट मान लीजिए टायर वन में 200 मार्क का क्वेश्चन में मान लीजिए 190 मिल गया, लेकिन वो बंदा फंस जाता है उधर फिजिकल में। कोई यदि रनिंग में पास हो गया तो कोई लॉन्ग जंप में फेल हो जाएगा, नहीं तो शॉर्ट पुट में फेल हो जाएगा, नहीं तो हंड्रेड मीटर रेस में फेल हो जाते फेल हो जाता है। ये फिजिकल में बहुत सारे लड़के जो है मार खा जाते हैं। इसमें कंपटीशन बहुत कम होता है। टोटल जो सीपीयू एग्जाम का है कंपटीशन इसमें कम होता है, क्योंकि इसमें भाई रिटर्न, फिजिकल, इसके बाद फिर मेन एग्ज़ाम, इसके बाद मेडिकल होता है, तो इसलिए कंपटीशन कम रहता है। बहुत सारे लड़के जो इसमें अप्लाई करता नहीं है ज़्यादातर, ठीक है। कोई जाता है कि हाँ मैं सिर्फ एग्ज़ाम दूँ, इसके बाद ऑफिस में नौकरी नौकरी करूँ, लेकिन इसमें भाई फिजिकल भी होता है, मेडिकल भी होता है। तो इसके बाद आपका जब टायर वन और फिजिकल हो जाएगा, इसके बाद आपको बुलाएगा मेन एग्ज़ाम देने के लिए। मेन एग्ज़ाम होता है 200 मार्क का, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में एग्ज़ाम होगा, इंग्लिश का पेपर होगा 200 मार्क का। इसमें आपको मार्क आ जाएगा आपका डेढ़ सौ से ऊपर, एक सौ सत्तर अस्सी रखने से आपका जो है मेडिकल के लिए बुला लेगा। मेडिकल वही सेम एसएससी जीडी में जैसे मेडिकल होता है ऐसे आपका मेडिकल होगा। तो सीपीओ एग्ज़ाम देने पे आपका बहुत फ़ायदा है, रैंक लगता है दो स्टार का, सब इंस्पेक्टर बन जाते हो। और मैं बता देना चाहता हूँ कट ऑफ जो है सबसे हाई जाता है दिल्ली पुलिस में, ठीक है, दिल्ली पुलिस में सबसे हाई जाता है। किस लिए देखिए, दिल्ली में रहने का मौका मिलेगा आपको और पोस्टिंग भी आपका वही दिल्ली के इधर उधर आपका पोस्टिंग होगा। ये आप यदि C R P F, B S F, S S B, I T B में आ जाते हो तो भारत के कहीं भी आपका पोस्टिंग हो सकते हैं। हर तीन चार साल बाद बाद आपका अलग अलग स्टेट मिलता रहेगा, आपका पोस्टिंग होता रहेगा। लेकिन दिल्ली पुलिस में क्या है, आप उधर दिल्ली में आपका पूरा ज़िंदगी भर नौकरी कर पाओगे और इसमें रैंक भी ले सकते हो अलग अलग। देखिए आप सब इंस्पेक्टर बन गए, इसके बाद इंस्पेक्टर बन सकते हो, असिस्टेंट कमांडेंट बन सकते हो, कमांडेंट बन सकते हो, ठीक है। कमांडेंट तक पूरा साठ साल जब नौकरी करोगे ना, कमांडेंट तक आप रिटायर हो सकते हो। ये आर्मी जैसा नहीं है कि पंद्रह बीस साल बाद आपको रिटायर कर देगा, नहीं, इसमें साठ साल नौकरी करने का मौका मिलेगा आपको, ठीक है। और सीपीओ एग्ज़ाम आप यदि क्रैक करते हो तो आपका इज्जत भी बढ़ जाएगा, आप दो स्टार लगा के आप डायरेक्ट भर्ती हो जाओगे, ठीक है। और आप कांस्टेबल से मान लीजिए भर्ती हो रखे हो, उधर से भी आप डायरेक्ट सीपीओ एग्ज़ाम दे सकते हो, इसके बाद आपका रैंक लगा सकते हो। तो बहुत सारे मेरे दोस्तों का ये डाउट था कि सीपीओ एग्ज़ाम में क्या क्या होता है, मैं बहुत सिंपल से बता दिया कि सीपीओ एग्ज़ाम कैसा होता है, ठीक है, इसका प्री एग्ज़ाम कैसा होता है और फिजिकल, इसके बाद मेन एग्ज़ाम, इसके बाद आपका मेडिकल एग्ज़ाम पूरा जब हो जाएगा, सिलेक्ट हो जाएगा, आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, मेरिट लिस्ट पे आपका नाम आ जाएगा और आपका डिपार्टमेंट भी आ जाएगा, चाहे आप दिल्ली पुलिस में भी हो सकते हो, सीआरपीएफ में भी, बीएसएफ में भी, ठीक है। तो सीपीओ एग्ज़ाम एक बहुत फ़ायदेमंद एग्ज़ाम है, आप इसका तैयारी कीजिए और सीपीओ एग्ज़ाम देके रैंक लगा कर भर्ती हुई है हमारे पैरामिलिट्री या फिर दिल्ली पुलिस में आइए। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आप लोग बहुत कुछ सीखे होंगे और मिलते हैं अगले वीडियो पे। आप लोग यदि इस वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा और Tagda Fauji चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।